Welcome to my YouTube channel. Like, subscribe, press bell icon, जिससे आपको मेरी वीडियो सबसे पहले देखने को मिलेगी। Thank you दोस्तों।
की हाल चाल है फूड लवर। चलिए आज बनाते हैं बहुत ही शानदार जबरदस्त ग्रेवी, वेज ग्रेवी। तो उसके लिए करना क्या, आपको प्याज लेना है। मैंने दो किलो प्याज लिया हुआ है, उसको छील के मैंने जूलियन में काटा हुआ है। साथ में एक किलो मैंने लिया हुआ टमाटर, उसको बारीक मैंने पीस दिया। फिर आपको एक पतीला लेना है, उसमें डालना है आपको कम से कम आधा लीटर के आसपास आपको इसमें तेल लगेगा, क्योंकि तेल थोड़ा सा ज़्यादा ग्रेवी में डालते हैं इसलिए क्योंकि ग्रेवी की शेल्फ लाइफ थोड़ी सी बढ़ जाए। फिर आप आधा लीटर तेल डालिए, उसमें थोड़ा गर्म करिए। फिर आप इसमें डालिए खड़े मसाले। मैंने खड़े मसाले में जो है सिनेमन स्टिक डाला है, साथ में जीरा डाला हुआ है, बड़ी इलायची डाली हुई है, तेज पत्ता डाला हुआ है। तो अगर आपके पास में चक्री फूल है वो भी डाल सकते हैं। तो बहुत ही बढ़िया तरीके से हल्का सा आपको इनको चटका लेना है ताकि इनकी जो खुशबू आपके नाक तक आ जाए। फिर आपने जो प्याज जुलियन करके कटा हुआ है, फिर आपको इसको भूनना है। इस ग्रेवी को बनने के लिए कम से कम एक घंटा पंद्रह बीस मिनट लगता है, या ये मानिए कि डेढ़ डेढ़ घंटा कम से कम आपको लगेगा। लेकिन जब ये ग्रेवी बनती है और इससे जब खाना बनता है ना, वाह वाह क्या लाजवाब बनता है। तो प्याज मैंने डाल दिया है, प्याज को मैं भून रहा हूँ। कंटिन्यू आपको स्टर करना है, थोड़ा एक या दो मिनट अगर आप छोड़ते हैं फिर आपको स्टर करना है। इवनली कुक होना चाहिए प्याज चारों तरफ से, ताकि ऐसा ना हो कि आपने छोड़ दिया, कहीं पर ज़्यादा ब्राउन हो गया, कहीं पर कम ब्राउन हो गया। इसको हल्का ब्राउन करना है हमें, ज़्यादा ब्राउन भी आप कर सकते हैं इसको, लेकिन हल्का सा बिटरनेस इसकी टेस्ट आती है, हल्का सा कम ब्राउन करना है। जैसी मुझे लगे कि ये ब्राउन होने वाला है, वैसे ही मैं इसमें ऐड करूंगा बढ़िया सा खूब सारा ginger garlic paste. Ginger garlic paste और साथ में प्याज की जो खुशबू आती है ना, वाह, मतलब किचन पूरा महक जाता है दोस्तों, मज़ा आता है। इसीलिए मैं चॉप मसाला और वेज ग्रेवी जो है मैं ही बनाता हूँ। वैसे मैं अभी जहाँ पर काम कर रहा हूँ, मैं अपना चाइनीज़ का सेक्शन देखता हूँ, और अभी कुछ ही टाइम हुआ है मुझे काम करते हुए, दो साल के आसपास मुझे किचन में काम करते हुए हो गए हैं। तो काफ़ी बढ़िया लग रहा है। मैंने कहा शेफ़ आज मैं बनाता हूँ अपने स्टाइल में वेज ग्रेवी, अलग-अलग स्टाइल है बनाने का। और मुझे भूनते हुए कम से कम बीस से पच्चीस मिनट प्याज को हो गए, फिर भी उसने अपना कलर अभी छोड़ा नहीं है। तो अब मेरे पास देखो पूरा कंटेनर भर के मेरे पास में है जिंजर गार्लिक पेस्ट, क्योंकि हम एक डेढ़ किलो का बना लेते हैं। अब क्या है, भूनते हुए मुझे कम से कम तीस मिनट हो गए, तो प्याज ने हल्का हल्का अपना कलर छोड़ना स्टार्ट किया है और इसको हल्का और भूनेंगे। और देखिए ये टाइप का जो कलर है ना, हल्का सा ब्राउन होने लग गया। इस स्टेज में आपको डाल देना है जिंजर गार्लिक पेस्ट। अब हल्का सा और ब्राउन भी कर सकते हैं, बट क्या है कि भाई जिंजर गार्लिक पेस्ट आप डालेंगे, उसको भूनेंगे तो दोनों साथ में भूनेंगे और हल्का सा ब्राउन हो जाएगा और खुशबू का भी लाजवाब आ रही है, ज़बरदस्त आ रही है। फिर मैंने इसमें टच किया हल्दी, क्योंकि भैया येलो ग्रेवी है, कलर लाने के लिए हल्दी डालना है आपको। फिर थोड़ा सा दो चम्मच मैंने इसमें डाली हुई है भर के हल्दी का, और डेढ़ चम्मच मैंने इसमें डाला हुआ धनिया पाउडर, एक चम्मच मैंने इसमें डाला हुआ कश्मीर सॉरी किचन किंग मसाला, साथ में एक चम्मच मैंने इसमें डाला हुआ है जीरा पाउडर। बस इतने ही मसाले इसमें पड़ेंगे। लास्ट में एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट इसमें पड़ेगा। क्या पड़ेगा चलिए मैं आपको बताऊंगा थोड़ी देर के बाद। आप देखिए तो सही क्या लाजवाब ग्रेवी बन रही है। प्याज व्याज भुन चुका है, मसाले थोड़े भुन चुके हैं। उसके बाद से आप इसमें डाल दीजिए टमाटर। टमाटर डालने के बाद से आपको इसको कम से कम 20-25 मिनट पकाना है ताकि जो ग्रेवी है वो अपना ऑयल रिलीज कर दे। हल्का धीमी आंच में रख दीजिए। देखिए ग्रेवी ने पूरा ऑयल अपना रिलीज कर दिया है, काफ़ी लाजवाब ग्रेवी बन चुकी है। अब है ये सीक्रेट इंग्रेडिएंट, थोड़ा टेस्ट और कलर एनहेंस हो जाता है। ये है काजू और मगज का पेस्ट। आप सिर्फ काजू ही का ही पेस्ट इसमें डाल सकते हैं। तो थोड़ा घुमाने के बाद 10-12 मिनट इसको पकाइए और आपकी जो वेज ग्रेवी है वो बन के रेडी है। इसको आप टच कर सकते हैं, कढ़ाई पनीर में हल्का टच कर सकते हैं, कोफ्ता की ग्रेवी तो लाजवाब बनती है इससे, और जो भी नॉनवेज के आइटम है उसमें भी आप टच कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छी ग्रेवी ये मेरी बन चुकी है। उम्मीद करता हूँ आपको ये प्यारी सी छोटी सी रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई तो please like comment share subscribe करना। साथ में खुश रहना, खुशियाँ बांटना, इस चीज़ को कभी भी मत भूलना कि आपको हैप्पी रहना है और सामने वाले को हैप्पी करना है। तो लो भैया, शेफ मनोज के स्टाइल में बन के रेडी हो गई आपकी वेज ग्रेवी। और आज इसी ग्रेवी का बना हुआ खाना मैं खाऊंगा, कढ़ाई पनीर खाऊंगा मैं इसी की ग्रेवी से। Thank you video देखने के लिए।